कि इसे सर्वन यात्रा कहते हैं जो कि तरेता यूग में शर्वन कुमार ने करवाई थी और उसी को दोह्राने फिर से हम दोनों भाई निकले हुए हैं कि लोगों को समझाना चाहते हैं कि जो लोग अपने माता पिता को लाथ धके मार कर दिद्धकार्ते हैं उनको समझाना चाथे हैं कि ऐसा दुशनिया आव सब ये कारें ना करें कस्ट होता है पुष्ट के आगे ये कस्ट कुछ नहीं है काम का जो गन्य की जूसकी खिली थी ना मारे पस वो जड़िया था भी हम सारा कारोबार बेच के और यात्रा में सारा पैसा लगादिया हमने भी सरवन कुमार की कथा आपने जरूर सुनी होगी पड़ी भी होगी वो उस दौर के सरवन कुमार थे लेकिन ये कलिकाल है कल्यूग है और कल्यूग में ये सरवन कुमार की पर्तिकीरती यहाँ पर साप दिखाई दे रही है दो भाई है अपनी मा को इस तरह से ये कंद्रे पर बिठा करके चारधाम की यात्रा का संकल्प लिए हुए निकले हुए हैं हालंकि कपाट खुलने में यानि की चारधाम यात्रा सुरू होने में अभी समय से से लेकिन संकल्प जैसा की इ जंगा युमना बद्री के दार के ये अपने मम्मी को माता को दर्सन करा सकें इनी से सुनेंगे इनी की जवानी कया नाम है आपका पहले तो सभी को जैसंतों की हर हर महधेव और मेरा नाम है तेजपाल और हम हीमाचल परदेश जिला सोलन और तैसिल बदि से आये हैं और हम मूलिवासी उत्तरपरदेश के हैं और आप देखी सकते हो कि इसे सर्वन यात्रा कहते हैं जो कि त्रेता युग में शर्वन कुमार ने करवाई थी और उसी को दोहराने फिर से हम दोनों भाई निकले हुए हैं कि लोगों को समझाना चाते हैं कि जो लोग अपने माता पिता को लात धके मार कर दितकारते हैं उनको समझाना चाते हैं कि ऐसा दुष्णिया असव्य कारें ना करें उसी चीज को दोहराने प्रैक्टिकल दिखाने के लिए जा रहे हैं ये देखिए ये कही न कही एक संदेश है, संदेश दे रहे हैं उन कलियोगी पुत्रों को जो अपनी सानो सौकत के लिए, अपनी सुभदाओं के लिए, अपने माबाब को, बिर्द माता पिता को या तो बिर्दास्रम चोड़ देते हैं, या फिर उनको उनी के हाल पर और दूसरे भाई हैं, क्या नाम है आपका? रामराम को बाईगर को? नाम क्या है? धिरद जी ये आप चारधम त्रुटीात्रा में निकले हैं, सरवन कमार ने त्रुटा में की है हम गो लोगो हम चले हुमाचल से जिला-सोलन तैसिल बधि बधि से चले हम लोगो अच्छा फिर काहां काहां तक जाएंगे हमने यम्नोत्री गंगोत्री केदानाथ बद्रीनाथ इसके बाद चार ध्रम करके पर इसके बाद हमारी यत्रा राम्न्दर लाश्ट खतम होगी जाकि अचा मतलब आप करते क्या है वैसे आजीब का कर जरिया था काम का जो गन्य की ठेली थी ना हमारे पास वो जरिया था भी हम सारा कारोबार बेच के और यात्रा में सारा पैसा लगा दिया हमने भी तो एसने ही यह नहीं में लगता आफ यात्रा आप कर रहे हैं आप घारबार में हमारा सब कुछ है वह चीज बेज दिया है औरatif में खती और साथ की चीज है कष्ट है इसी सर्धा को बार बार नमन है कि माता जी से भी जानना चाहेंगे क्या नाम है माता जी आपका राजशोरी बेटे आपको जिए दर्सन कराने के लिए इस तरीके से ले करके जा रहे हैं नीचे रख दीजिए हाँ कैसा लग रहा है आपको बहुत अच्छे ला रहे हैं कल्यूग में ऐसे बेटे होना किसी को नहीं मिलता है यह सौबाग्य साली लोगों को मिलता है अच्छा अभी आप एकदम पैदल ही लगे हैं और यह पैदल ही आप चार धाम करेंगे हैं जी पैदल ही बहुत बढ़ी है ब बात का कि अपनी माता को दोनों भाई इस तरह से कंदे में उठा करके यह साधन इन्होंने बनाया है यह कंदी इन्होंने बनाई है इसको कंदे में रख करके यह अपनी माता को चार धाम की यात्रा करवाएंगे और चार धाम की यात्रा पूरी होने के पस्चात याने कि गं जंजावात होंगे बरसाथ होगी लेकिन संकल्प जो इन्होंने लिया है उस संकल्प को पूरा करना इनका उद्देश्य है और अपने गंतव्य तक ये पहुचाएंगे तो ऐसे चमतकारी और सरदावान बालकों को उत्राखंट तक भी सलाम करता है उंकार बहुगना उत्तरक सी उत्राखंट